Hello everyone, welcome to odisha traders, a chart master group. तो FRIDAY के लिए NIFTY का एनालिसिस करेंगे। इससे पहले थर्सडे का परफॉर्मेंस देख लेते हैं। तो थर्सडे को हमारा जो कॉल्स दिया गया था, आपको छोटा कॉल दिया गया था छोटा ट्रेड्स के लिए, जिसमें कि इतना मूव नहीं हुआ। मार्केट NIFTY जो है, NIFTY साइडवेज मूव किया, तो इसमें आपको ज़्यादा अच्छा प्रॉफिट नहीं हुआ। अगर आप लास्ट तक भी वेट किए हैं वहाँ पे लॉस हुआ होगा, क्योंकि आपको यहाँ पे समझ जाना चाहिए कि अगर मार्केट साइडवेज होता है तो आपको खुद वहाँ से एग्जिट हो जाना चाहिए छोटे लॉस के साथ। फिर भी bank NIFTY में अच्छा खासा प्रॉफिट आपको देखने को मिला। bank NIFTY का जो कॉल्स आपको एक ही कॉल दिया गया था, इसमें आपको अच्छा खासा वहाँ पे प्रॉफिट हुआ होगा। ठीक है, तो लगभग कल का जो ट्रेड था इसमें ज़्यादा प्रॉफिट नहीं हुआ, ज़्यादा लॉस भी नहीं हुआ। अगर आप चेक करेंगे मैक्सिमम टू मैक्सिमम, अगर आप जीरो तक भी वेट किए होंगे तो इस केसेस में आपका जो लॉस था वो मैक्सिमम सेवन हंड्रेड रुपीज़ होगा। ठीक है, अगर आप लास्ट तक वेट किए, दोनों को जीरो होने तक अगर वेट किए तब भी जाके इतना लॉस होगा। अदरवाइज अगर आप एक साइड एग्जिट हो जाते हो तो लगभग जीरो के बराबर आपका लॉस कल का है। मतलब कल को हीरो जीरो कॉल्स था, इतना अच्छा काम नहीं किया, क्योंकि NIFTY में बुलिश मूवमेंट तो था, लेकिन इंडेक्स ऑप्शन के लिए और इंडेक्स के जो, जो ट्रेडर है उनके लिए अच्छा दिन नहीं था NIFTY का। ठीक है, तो bank NIFTY लेकिन अच्छा खासा परफॉर्मेंस आपको दिया है। अगर आप I T M किए हैं और I T M का जो स्ट्राइक प्राइस में काम किया है तो आपको अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ होगा। तो NIFTY का अभी देखिए, अभी फ़िलहाल एस जी एस NIFTY अगर आप देखेंगे seventeen thousand eight hundred eighty के आसपास ट्रेड कर रहे हैं, मतलब, और अभी देखेंगे तो seventeen thousand eight hundred ninety भी हो गया है। ठीक है, मतलब सत्रह हज़ार आठ सौ नब्बे के आसपास मार्केट ट्रेड कर रहा है। तो जैसे कि हम बात किए थे कि मार्केट में ज़्यादा खासा बड़ा गिरावट अभी देखने को नहीं मिलेगा। Market can touch twenty thousand by the December, ये मैं आपको बोला था पहले ही, क्योंकि हमारा एनालिसिस के हिसाब से ये दिखा रहा था। तो हमारा क्या-क्या टारगेट हो सकता है आगे जाके, इसको हम डिस्कशन करेंगे। तो अभी फ़िलहाल अगर NIFTY ये जो रेंज है इसको टच करने के लिए ट्राई करेगा। ठीक है, तो पंद्रह मिनट में अभी चले आते हैं। तो पंद्रह मिनट में अगर आप देखेंगे NIFTY का जो मेन रेजिस्टेंस था seventeen thousand seven hundred seventy five, इसका ऊपर क्लोजिंग दिया। तो आज का केसेस में मार्केट में गैप अप होने का चांसेस ज़्यादा है। Nifty can open near seventeen thousand eight hundred seventy और एट हंड्रेड एट्टी। ठीक है, ये जो लेवल है इसके ऊपर सस्टेन कर लेता है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे सी साइड के लिए जाना है for a target of seventeen thousand nine eighty five. पहले हंड्रेड पॉइंट्स का टारगेट रख के चलिए आपको। ठीक है, तो फिर से मैं बता देता हूँ, सेवनटीन थाउजेंड एट सेवेंटी के ऊपर अगर सस्टेन करेगा तो आपको सी साइड के लिए जाना है। ठीक है, तो यहाँ पे अच्छा खासा आपको प्रॉफिट हो सकता है। तो bank NIFTY का लिख लेते हैं। तो bank NIFTY का भी अच्छा खासा मूव कल दिया, कल बहुत ही बढ़िया मूव दिया, मतलब एक रेंज ब्रेकआउट हुआ है। जैसे कि हम बात किए थे फोर्टी थाउजेंड वन फिफ्टी आ सकता है मार्केट में, कुछ बड़ा बात नहीं है। ये जो हमारा कल का जो लेवल था ऑलरेडी मैं ड्रा करके रखा था, इसको मार्केट अभी क्रॉस तो किया है, मतलब यहाँ पे ब्रेकआउट किया है, इसके साथ साथ कंफर्मेशन भी दे दिया है कि ये जो रेंज है इसको मार्केट ब्रेक किया है, ठीक है, मतलब अपसाइड में ब्रेकआउट हो गया है। तो यहाँ पे आपको ज़्यादा टेंशन लेने का ज़रूरत नहीं है। 200-300 पॉइंट का ऊपर अगर मार्केट खुलता है थोड़ा सा वेट कीजिए और 40,870 ये रेंज के लिए भी आप जा सकते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट करके काम करना है, क्योंकि जैसे कि फ्राइडे होता है, हम नॉर्मली इसको बोलते हैं प्रीमियम फ्राइडे। क्यों बोलते हैं? क्योंकि इस दिन प्रीमियम का प्राइस बहुत ज़्यादा होता है और डीके भी बहुत फास्टर भी होता है, ठीक है। तो ट्राई किया जाता है कि आज का दिन को जो प्रीमियम है इसको थर्टी फोर्टी परसेंट डीके कर दिया जाए, तो इसका चांस आपको <laughs> नहीं लेना है। मतलब अगर आप बायर हैं तो बायर के लिए ये परेशानी हो सकता है। फिर भी आप अच्छा खासा यहाँ पे अगर मूव देखने को मिलता है, क्योंकि यहाँ पे जो जितना रेंज में मार्केट क्लोजिंग हुआ है और 300 पॉइंट ऊपर मार्केट खुलने का चांसेस है, ठीक है। तो ये जो लेवल है आप देख सकते हैं, ये जो लेवल कल का डे का जो हाई था 40,300, तो इसका ऊपर मार्केट सस्टेन करेगा तो आप यहाँ पे 40,900 के लिए प्लान कर सकते हैं, ठीक है। तो ये था बैंक निफ्टी का एनालिसिस। तो आज हम मतलब सी साइड के लिए जाएंगे, ज़्यादा पी साइड के लिए आज नहीं सोचेंगे। फिर भी मार्केट के कंडीशन के हिसाब से हम देखेंगे। आज थोड़ा मैं मार्केट में बाहर रहने का चांसेस है, आज नहीं रह सकता। तो अगर मुझे टाइम मिलेगा तो definitely I will try to provide you the call. तो thank you, thank you for watching my video.